चुनाव की कहानिया रास्ता है कि खत्म होने का नाम ही नहीं लेता कभी उपर तो कभी नीचे चलता ही जाता है और कितना रास्ता बाकी है ये पता भी कैसे चले हर तरफ पेड़ हैं और घास है ना कोई सड़क है और ना ही कोई मार्क चिन बताओ भला, इसके बावजूद सब अपने रास्ते पहुंच जाते हैं वो तो है साहाब, ममई मुस्कुर आते हुए बोला साहाब ये चांगला है, 48 किलो मिटर दूर है चांगलांग से शायद हमारे अरुनाचल प्रदेश का सबसे दूर बसा हुआ गाउं है और अभी मौनसून के कारण भी रास्ता थोड़ा और कठिन हो गया है तिरप नदी का पानी उभान पर जो है, इसलिए धलान इसलन पटीसी बन गई है मैं तो ममई के पीछे पीछे ऐसे चल रहा था जैसे कोई छोटा बच्चा अपने पहले कुछ कदम रखकर चलना सीख रहा हो समझ नहीं पा रहा था पैर कहा रखूं और हाथ कहा ले जाओ क्योंकि बिना सहारे के चलना तो संभव हो चला था और दूसरी तरफ थे ये साहाब ममई जिनको देखकर ऐसा लग रहा था कि मौनसून के पानी ने इनके पैरों को कुछ अलगी चिपक दे दी है जो ये पिसली नहीं सकते इसलिए तो ऐसे भागे जा रहे हैं कि हम तो डर से मरे जा रहे हैं कि कहीं आखों से ओजली ना हो जाएं पर चलो जैसे तैसे भीगते भागते चारों खाने चित हुए मतदान केंद्र तो पहुँच ही गए फिर बूत तयार कर मतदाताओं का इंतजार शुरू हुआ सुबे दस बजे तक तो दो ही वो डले थे पर दस बजे के बाद धीरे धीरे कर्चे रास्ते फिसलन पटी सी पहाडियां लांगते चार घंटे का पैदल सफर करके भारत के नागरिक पहुँची गए संसार के सबसे बड़े जनतंत्र को और मजबूत करने इन रास्तों पर जहां न गाडियां चल सकती है न और कोई आने जाने का साधन है पतली पगडंडियां जिनके दोनों तरफ खाई है जहां चलने के लिए वास्तविक्ता में तिनकों का सहारा है ऐसा भूखंड भी भारती होने का हक और अपने देश के प्रती प्रेम का जज़बा कम नहीं कर पाया ये था चांगलाव इन असाध्य रास्तों पर चलते हुए इलेक्शन अफसर और गाउवालों को क्या विचार आते होंगे क्या है जो इनको इन रास्तों पर चलने के लिए प्रेरित करता है ऐसे लगता है कि अफसर और गाउवाले एक ही रस्सी के दो चोर है और दोनों एक दूसरे को कर्तव्य निष्ठा और अपने अधिकारों से सद उप्योग की तरफ खेंचते हैं क्या ये सोच सही है?